जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि हनुमान चालीसा में इतनी शक्ति क्यों है, क्यों जो है कहा जाता है कि हनुमान चालीसा ka paath किया जाए। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, पावर को जानेंगे हनुमान चालीसा के अंदर इतनी पावर क्यों है। अ, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमें Facebook और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। The power of Hanuman Chalisa, Hanuman Chalisa में छुपी हुई शक्तियां, हनुमान चालीसा के अंदर अद्भुत कृपा, हनुमान चालीसा एक दिव्य मंत्र, हनुमान चालीसा की हर बात सत्य है, हनुमान चालीसा के अंदर क्या-क्या चमत्कार है, हनुमान शत बार हनुमान चालीसा पढ़ने से क्या चमत्कार होते हैं, हर एक एक चुपाई के अंदर अद्भुत पावर, अद्भुत शिक्षा, अद्भुत ज्ञान, अद्भुत कृपा क्यों है? इसलिए है भैया। और हर व्यक्ति को हनुमान चालीसा ही क्यों बताई जाती है पढ़ने के लिए? हनुमान चालीसा, हनुमान चालीसा पढ़ने से अनुभव ही क्यों होते हैं? सारी बातों पर पर्दा आपके उड़ जाएगा। इस ज्ञान को अपने तक सीमित मत रखना, अधिक से अधिक शेयर करना, लाइक करना और एंड तक बने रहना। हनुमान चालीसा स्वयं गोस्वामी तुलसीदास जी के द्वारा लिखी हुई नहीं है। कभी आप सोचो, कहेंगे गुरुजी आप ही तो बोलते हो ये बात को। भैया हनुमान चालीसा गोस्वामी तुलसीदास जी ने ही लिखी है, लेकिन उस, उसको लिखने का जो मार्गदर्शन है, जो लिखने की जो शिक्षा है, जो लिखने, लिखने का जो ज्ञान है, वो स्वयं बजरंग बली के द्वारा ही दिया गया। कैसे? इस कहानी से, इस कथा से, ये जो कहानी है ये सच्चे है और तुलसीदास जी के साथ ही ये जो हनुमान चालीसा की जो ये कहानी है, माना जाता है कि हनुमान चालीसा को कारागृह में लिखा गया है। जब गोस्वामी तुलसीदास जी कारागृह में बंदी गृह थे, और आप कहोगे कि बंदी किसने बनाया? मुगल साम्राज्य में जब गोस्वामी तुलसीदास जी के अनगिनत चमत्कार हो रहे थे, क्योंकि जिसके ऊपर प्रभु की कृपा होती है उसके चमत्कार का डंका बजने लग जाता है, उसके नाम की चर्चा घर घर में पहुंचने लग जाती है, उसका नाम फेमस होने लग जाता है। क्योंकि जिसके संग हनुमान जी चलते हैं, क्योंकि हनुमान जी कलयुग के अवतारी देवता हैं, कलयुग की जागृत देवता है। तो गोस्वामी तुलसीदास जी के सामने हर व्यक्ति स्वस्थ होने लग जाता था, उनकी बातों से प्रभावित होने लग जाता था उनके पास, क्योंकि वो प्रभु राम की कथा का सिमरन करते थे, चर्चा करते थे, लोगों को सुनाते थे और स्वयं देवों के देव महादेव हनुमान रूप धारण कर कर उस कथा को सुनने आते थे।
सिमरन करते सुनाते।
तो आप सोचिए कि देखिए क्या होता है कि जब इस बात पर पूर्ण रूप से हनुमान जी को, क्योंकि एक ऐसा विषय, एक ऐसी चर्चा, एक ऐसा नाम जिसमें कलयुग का देवता भी जागृत होता हो, राम नाम से हनुमान जी भी जागृत होते हैं। तब जब देख लिया कि मुगल साम्राज्य में जब उनको बुलाया गया तो प्यार से बुलाया तो वो नहीं गए। तब मुगल साम्राज्य के राजा ने उनको बंदी बनाकर ही अपने दरबार में पेश किया। तो उन्होंने कहा कि दिखाओ अपने चमत्कार। कहते मैं कौन से चमत्कार करता हूं? मैं कोई चमत्कार नहीं करता, ना मैं कोई चमत्कारी हूं। चमत्कार तो स्वयं ईश्वर करता है और वही चमत्कारी है, मैं कोई चमत्कारी नहीं हूं। तो जो मुगल साम्राज्य के सैनिक थे, जो मंत्री थे, मंत्रीगण थे, कहते कि इनके नाम की बहुत चर्चा है, ये सुना है, राम नाम की चर्चा करते हैं, राम जी का गुणगान करते हैं और राम नाम इनके देवता के नाम से मानो इनकी बहुत प्रसिद्धि हुई हुई है और ऐसे ऐसे इन्होंने चमत्कार करे हैं, पूरा राज्य इनके बारे में जानता है। तो कहते हैं उन्होंने कोई चमत्कार दिखाया नहीं, क्योंकि वो कोई चमत्कारी अपने आप को मानते ही नहीं थे।
अपने आप
जिस प्रकार से हनुमान जी स्वयं नहीं कहते, हनुमान जी स्वयं कहते हैं इस बात को कि मेरी शक्ति मेरी नहीं है, मेरे प्रभु की है। उसी प्रकार से इन्हें कारागृह में उन्होंने जवाब सही ढंग से नहीं दिया तो मुगल साम्राज्य के राजा ने इनको कारागृह में बंदी करा दिया। कहता है कि जब उन्हें बंदी गृह में रखा गया तो रात्रि को जब वो शयन कक्ष में जब वो लेटे थे, वो बंदी गृह में सो रहे थे, तो एक आवाज आती है, तुलसी उठो, तुलसी उठो। तो वो देखते कि आवाज कहां से आ रही है, लेकिन आवाज जो आ रही है वो हृदय में लग रही है। कोई ऐसी आवाज दे रहा है कि उठो, अब वक्त आ गया, अब वक्त आ गया संसार में उस दिव्य मंत्र को लिखित रूप में करने का, जिससे आने वाले वक्त में हर व्यक्ति, साधु संत और ये लगा लो जो भी व्यक्ति दुखी होगा वो सिद्ध होगा और कृपा प्राप्त करेगा। आज वो वक्त आ रहा है, तुलसी उठो। तब गोस्वामी तुलसीदास जी को ऐसी आवाज महसूस हुई तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने वो हनुमान चालीसा स्वयं अपने शब्दों से नहीं लिखी, वो शब्द स्वयं ईश्वर के थे, वो स्वयं परमात्मा के थे, वो हनुमान जी महाराज की कृपा के ही शब्द थे। तब जो ये आगे से लिखा हुआ है श्री गुरु चरण सरोज रग, ये स्वयं बना, ये तो बनाया हुआ है, लेकिन ये जो चालीस दोहे हैं ये स्वयं हनुमान जी के द्वारा दिए गए।
हनुमान।
जो यह पढ़े हनुमान चालीसा होए सिद्ध साकी गोरीसा, छूटी बंदी महासुख होई। हर प्रकार के बंधनों से मुक्त हो जाता है।
भूत पिशाच निकट आवे
नासे रोग हरे सब पीरा, भूत पिचास निकट नहीं आवे। आप सोच के देखिए, सबसे हनु, एक हनुमान चालीसा ही थी जो कलयुग में थी, बाकी चालीसा हनुमान चालीसा से ही निकली है। बाकी कोई चालीसा ऐसी नहीं थी कि किसी देव या किसी सिद्ध पुरुष के द्वारा लिखी गई हो, क्योंकि गोस्वामी सिद्ध पुरुष ने हनुमान जी की शक्तियों को उन्होंने साक्षात देखा है, महसूस किया है, दर्शन किए हैं।
महसूस
प्रभु श्री राम के दर्शन हनुमान जी ने ही करवाए थे। जब गोस्वामी जब वृद्ध अवस्था में आ गए थे, जीवन भर का सारा शय उन्होंने देखा कि मैंने सब कुछ पा लिया, सब कुछ पा लिया, लेकिन एक चीज नहीं पाई जो इन सबसे बड़ी है, राम जी की कृपा और राम जी का नाम और उनकी दर्शनों की अभिलाषा उनके मन में थी।
दर्शन।
तब कहते कि एक ब्रह्म राक्षस ने ही उन्हें दर्शन करवाए थे। तो जो हनुमान चालीसा है वो पावरफुल है, क्योंकि उसके जो एक एक शब्द है, जब गोस्वामी तुलसीदास जी ने उस हनुमान चालीसा को लिखा और लिखते वक्त उस वक्त उनके सामने स्वयं हनुमान जी प्रकट हुए। जब पूर्ण रूप से हनुमान चालीसा हुई, तब हनुमान जी ने इस लाइन को लिखवाया था कि जो शत बार पाठ कर कोई, कोई भी हो, चाहे कोई भी हो, किसी भी धर्म का हो, जो भी शत बार पाठ करेगा हर प्रकार के बंधनों से मुक्त होगा और वह व्यक्ति सिद्ध भी होगा।
छोटी बंदी महा
तो उस दौरान क्या हुआ कि जब ये वाक्य हुआ तब उन्होंने कहा कि ये ही भविष्य में, ये कलयुग में ये ही एकमात्र मंत्र ऐसा होगा जो सिद्ध होगा। और जो व्यक्ति सच्चे मन से, कहा जाता है आज भी कि हनुमान चालीसा के शत बार करता है पाठ या शत बार नहीं कर सकता, सात बार भी अगर नित्य नियम से आप पाठ करते हो तो आपके ऊपर हनुमान जी महाराज की कृपा सदैव बनी रहती है। और हनुमान जी आपकी हर पग पग पे रक्षा करते हैं, हर जगह जगह रक्षा करते हैं।
रक्षा
उस शक्ति को महसूस किया जाता है। अब जब देखा कि गोस्वामी तुलसीदास जी सुबह जब देखा कि हाँ भाई उन्होंने इस चीज की रचना कर दी, अब उन्होंने फिर इस चीज का गुणगान किया। जब उन्होंने गुणगान किया और तेज स्वर में गुणगान हुआ तो वहां पर इतनी विशाल वानर सेना आ गई जिसका अनुमान नहीं लगा सकते आप। मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं बताते वक्त, बाबा की कृपा की। इतनी विशाल सेना आई, चारों तरफ से वानर ही वानर कूद पड़े।
और जब ऐसे वानरों को देखकर जिन्होंने हाहाकार मचा दिया और पूरी मुगल साम्राज्य को हिला के रख दिया, तब राजा तक ये बात पहुंची कि यहाँ तो वानर ही वानर आ रहे हैं। माना जाता है कि हनुमान जी की कृपा इनके ऊपर है, साक्षात है। तब मुगल साम्राज्य के राजा ने उन्हें बंदी गृह से मुक्त किया और वो जिस शान शौकत से गए, क्योंकि जिसकी बाबा शान हो उसका क्या कोई करेगा, कुछ भी नहीं। मुद्दत लाख बुरा चाहे क्या होता है, वही होता है जो मंजूरे बाबा को होता है। जो बाबा को मंजूर होता है वही आपके साथ होगा। कोई कितना भी कुछ कर ले, कितना भी कुछ आपके ऊपर तंत्र कर ले, कितना भी आपके ऊपर मारा करने की कोशिश कर ले, लेकिन अगर आप अपने इष्ट पे, हनुमान जी महाराज पे पूर्ण रूप से विश्वास करके चलोगे, क्योंकि जाने से पहले गोस्वामी तुलसीदास जी को इस बात का पता है, प्रभु श्री राम ने कलयुग के प्रधान रूप के देवता को वरदान दे रखा है कि कलयुग तेरे नाम है, ये मेरा वरदान, तू ही कलयुग की शान है।
कोई बुरा कर
कलयुग में हनुमान जी की पूजा जो भी भक्त करेगा, छोटा हो बड़ा हो, स्त्री हो पुरुष हो, यहां तक कि किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, वो व्यक्ति कृपादायक बनेगा ही बनेगा और उसके ऊपर हनुमान जी की कृपा होगी ही होगी। आप हनुमान जी को कोई छोटी मोटी शक्ति मत समझिए। हनुमान जी इस जगत के स्वयं स्वयं ब्रह्म है, स्वयं कृपादायक शक्ति है हनुमान जी, जागृत देवता है। हनुमान जी सबको देखते हैं। हनुमान जी को कलयुग में निंद्रा की आवश्यकता नहीं है। कहा जाता है कि हनुमान जी कभी नहीं सोते। ये देव ऐसा है जो कभी सोते ही नहीं।
जो दुख में याद करे तो
इसी देव, इसी ना सोने के कारण ही एक बार इनका जो मान लो जो इनका जो खैसा वैसी थी स्वयं लक्ष्मण भैया से हो गई थी। क्या हुआ, जब आपको पता है कि जब सुग्रीव से मिलन हुआ था तब जो लक्ष्मण जी थे चौदह वर्ष तक वो सोए नहीं थे, निंद्रावस्था नहीं ली थी। और जिस दिन जिस दिन उनको मूर्छा आई थी, उस दिन जिस दिन उनको मूर्छा आई थी, उस जागृत देवता ने ही उनकी जान बचाई थी।
जान
और तब लक्ष्मण भैया को यह कहा था कि भैया एक बार क्या हुआ था, हनुमान जी ने उनका पहरा देने लग गए थे भगवान श्री राम। तो लक्ष्मण भैया ने बोला था कि यहाँ की ड्यूटी जो है वो मेरी है, ये कर्तव्य मेरा है, मैं माता का, माता सीता और भगवान श्री राम का हमेशा ही, मैं आज तक सोया नहीं हूं, लेकिन इनकी जो है द्वारपाल हूं। तो हनुमान जी ने कहा कि अगर ये थोड़ा सा कष्ट मुझे भी दे दो अगर इसमें, तो लक्ष्मण भैया ने दिया नहीं था। तो अंत समय पर जब उनका जब अंत समय था, उस समय उस जागृत देवता ने ही उनके प्राण बचाए थे। और उसके बाद लक्ष्मण भैया ने ये बात उनको कही थी कि आज से आप प्रभु श्री राम के द्वारपाल हमेशा ही रहोगे।
देखिए प्रभु किस प्रकार अपने भक्त की मानता करवाते हैं, यही बात है। जो हनुमान जी का भक्त बनेगा, जो हनुमान जी की पूजा करेगा, वो उनकी कृपा को प्राप्त करेगा। हनुमान जी के अंदर अपार बल की कृपा है, अपार शक्ति है। कि मान, ये भी माना जाता है कि हनुमान जी एक सर्वश्रेष्ठ ज्योतिषी है। ज्योतिषों का बहुत बड़ा अनुमान उनके पास है। वो हर प्रकार की विद्या जानते हैं। अष्ट सिद्ध नवनिधि के दाता है। अष्ट सिद्धियां तो है ही है ही, वो दाता भी है। ये भी बात याद रख लेना। आप कभी ये मत सोचना कि हनुमान जी की पूजा करने से आपको कुछ नहीं प्राप्त होगा। मैं कहता हूं, आज मेरी बात को आप गौर से सुनिए, इस बात को, हनुमान जी की पूजा से ही सब कुछ प्राप्त होगा जो आपके पास नहीं है। अकेला हनुमान जी की पूजा से। एक भक्त का क्वेश्चन आया मेरे पास, वो कहता है गुरुजी मैं किसी संत के पास गया, कहता है भैया ऐसे ब्रह्मचारी की पूजा करेगा तो तेरा विवाह कहां से होगा? अरे धन्य हो, धन्य हो, ऐसे ब्रह्मचारी की पूजा करेगा तो तेरा विवाह कहां से होगा? एक भक्त ने मुझसे ऐसा क्वेश्चन किया, किसी भक्त ने उसको यह बात कही। ऐसा किस विधान में लिखा है? हनुमान जी तो एक ऐसे कष्ट,
प्रभु श्री राम और माता सीता के तो भगत है गृहस्थ जीवन में,
तो आप एक बात सोचो, जो किस ग्रस्त जीवन की आराधना करते हैं वो, आप हनुमान जी की आराधना करते हो तो प्रभु श्री राम और माता जानकी ही आपके कार्य को संभाल। अब श्री राम कौन है? श्री राम स्वयं जगत के पालनहारी और महालक्ष्मी, आप जिनके साथ उनकी उनकी कृपा जिनके ऊपर हो, तो सोचो आपके विवाह को भैया कौन रोक सकता है? कोई नहीं। एक अगर आपके मन में ये संदेह भी है, मैं स्त्री हूं, क्या हनुमान जी मुझसे प्रसन्न नहीं होंगे? देखिए कुछ ये विधि विधान है कि लेडीज का राज सवल्य के समय पर आप अंतर्मन से हनुमान जी का सिमरन कर सकते हो, हनुमान चालीसा का भी सिमरन कर सकते हो, लेकिन कुछ पुस्तकों को नहीं छू सकते। इससे ये नहीं कि हनुमान जी आपसे क्रोधित हो जाएंगे, नहीं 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 नहीं, नहीं, कभी भी मत रखना।
मर्यादा में रह
हनुमान जी एक हम मर्यादा होती है, जैसे एक बाप बेटे की मर्यादा होती है, बाप बेटी की भी मर्यादा होती है। एक मर्यादित रहकर ही तो सत्य सनातन धर्म है। तो उसी प्रकार से आप हनुमान जी की पूजा कीजिए और हनुमान चालीसा के अंदर छुपी है रहस्यमयी शक्तियां। इस रहस्यमयी शक्तियों को जानने के लिए आपको हनुमान चालीसा को समझना होगा, हनुमान चालीसा की एक एक छुपाई को समझना होगा, हनुमान चालीसा के एक एक दोहे को समझना होगा। जो एक एक दोहा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। उस ये चालीस दोहों में अपार शक्ति छुपी है। इस चालीस दोहों के अंदर आपको ऐसी कृपा प्राप्त हो सकती है, मैं कहता हूं कि आपको अष्ट सिद्धियां और नवनिधियां भी प्राप्त हो सकती हैं मात्र हनुमान चालीसा से। हनुमान चालीसा को कैसे सिद्ध करें, इस पर भी हमने वीडियो बना रखी है। अगर आप हनुमान चालीसा को डेली पाठ करते हो, सात पाठ करते हो, आप अगर रोज ग्यारह पाठ करते हो शत बार पाठ नहीं कर सकते हो तो सात पाठ नित्य पकड़ लीजिए।
एक विवाह
अपने जीवन काल में सात बार पाठ करने जो आप कर रहे हो उसको कभी भी आप त्यागो मत, कभी भी। आप अपने देव की आराधना कीजिए, लगातार कीजिए, गुरु के सानिध्य में रहकर कीजिए, देखिए क्यों नहीं आपको कृपा प्राप्त होगी, हंड्रेड वन परसेंट प्राप्त होगी और आपको दुनिया की कोई ताकत आपके इष्ट से मिलने से नहीं रोक सकती। आपको कोई भी शक्ति आपको बांध नहीं सकती। एक हनुमान जी ही एक ऐसे देव हैं जो कभी बंधन में नहीं आ सकते। आप हनुमान जी को छोटी शक्ति मत समझना, अतुलित बल के धाम है, अतुलित बल के धाम है बाबा, अतुलित बल के धाम है हमारे प्रभु। और उस प्रभु की आराधना करने से आपको अपार कृपा तो मिलेगी मिलेगी, साथ में आपकी सात पीढ़ियां भी तरेंगी। आपके कुल देवी देवता के ऊपर अगर कोई प्रकार का बंधन होगा वो भी उससे मुक्त। हनुमान जी की पूजा करने से सब कुछ प्राप्त हो सकता है। हनुमान चालीसा एक दिव्य मंत्र है, the power of Hanuman Chalisa. ये पावर जो है एक रहस्यमय शक्ति है, एक गठन है। इस चालीस दोहों के अंदर अपार शक्ति छुपी है। मत भटकिए, आज से, अभी से, इसी वक्त से हनुमान चालीसा का पाठ करना नित्य तैयार कर लीजिए। आप अपने जीवन का लक्ष्य बना लीजिए कि मैंने सुबह और शाम साथ साथ पाठ करने हैं। देखिए आपके जीवन को कैसे नहीं बदलाव आता। बदलाव आने के लिए संतुलित भी होना जरूरी होता है। कई बार ऐसा भी, जैसे मेरी वीडियो को आप ये वीडियो देख रहे हो, ऐसे ही पीछे मेरी बहुत सारी वीडियो है। साधना के दौरान, मंत्र के दौरान, शक्तियों के दौरान आपको किस प्रकार से अपनी बॉडी को संतुलित लेकर चलना है, क्योंकि यह भी जरूरी है।
पाठ के दौरान।
जिस प्रकार से हम अगर मान लो चाय के ऊपर ठंडा पानी पी लेंगे या दूध पी लेंगे तो बदहजमी बच जाएगी। इसी प्रकार से कोई भी पाठ पूजा करते हो उसके लिए क्या-क्या चीजें अनिवार्य हैं, ये इसी चीज को रोकने के लिए होता है। वैसे तो भगवान सरेआम ही आपको प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे नियम बनाए गए हैं, <coughs> ऐसे कार्य बताए गए हैं जिसको मद्देनजर रखते हुए, जैसे शंकर भगवान पर बेल पत्र चढ़ाने से वो प्रसन्न हो जाते हैं, उसी प्रकार से ये कार्य बताए गए हैं, ये रास्ते बताए गए हैं कि कैसे प्रभु को प्राप्त करना है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज और माता रानी की और श्री बालाजी महाराज की अपार कृपा सदैव आप भक्तों पे बनी रहे। आपका बहुत सारा सहयोग है, आपके लिए मंगल पाठ किया जाता है। श्री बालाजी महाराज आपके परिवार की रक्षा करे और हर बुराई से, हर दुखों से आपको दूर रखे। जय माता।